असफलता एक चुनौती है, इसे स्वीकार करो। कहाँ चूक हुई देखो और सुधार करो। असफलता एक चुनौती है, इसे स्वीकार करो। कहाँ चूक हुई देखो और सुधार करो। जब तक न हो सफल नींद चैन को त्यागो तुम। जब तक न हो सफल नींद चैन को त्यागो तुम। संघर्ष का मैदान यूँ छोड़ मत भागो तुम। जब तक न हो सफल नींद चैन को त्यागो तुम, संघर्ष का मैदान यूँ छोड़ मत भागो तुम। बिना कुछ किए ही जय जयकार नहीं होती, और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। <laughs> नमस्कार दोस्तों, मैं पीके सिद्धांत एक बार आपसे बात करना चाह रहा था तो आपके सामने इस तरह आया। आ, दोस्तों, आज का जो टॉपिक है वो ये है कि कैसे पढ़ा जाए, कैसे self study की जाए। असल में हम सोचते ही गलत हैं। सवाल तो हमारी लाइफ में कभी ये आता ही नहीं कि कैसे पढ़ा जाए, क्योंकि इस तरह सोचना कि कोई काम कैसे किया जाए ये तो तब होता है ना जब हमारा हमारा दिल, हमारी आत्मा उस काम से ना जुड़े हो, तभी हम प्लान करते हैं किसी काम को करने के लिए। तो सवाल ये नहीं कि कैसे पढ़ा जाए, सवाल ये है कि क्यों पढ़ा जाए। ये जो भी मैंने आपको कविता सुनाई श्री हरिवंश राय बच्चन साहब की, शायद इस कविता ने मेरी पूरी ज़िंदगी बदल दी। मेरा बचपन इतना बुरा गुज़रा, इतनी सारी प्रॉब्लम्स मैंने झेली, लेकिन मुझे ये कविता हमेशा याद रहती थी। कितनी लाइंस कमाल की है ना। असफलता एक चुनौती है, इसे स्वीकार करो। मतलब लाइफ में जब भी अनसक्सेस हो तो आप ये सोचो कि वो एक चुनौती है आपके लिए। उससे भागो मत, उससे डरो मत, उसे एक्सेप्ट करो उस चैलेंज को। कहाँ चूक हुई देखो और सुधार करो, रियलाइज करो, सोचो कि कहाँ मिस्टेक की आपने, उसको ठीक करो। ठीक है। जब तक ना हो सफल नींद चैन को त्यागो तुम। क्या बात है। जब तक सफलता नहीं अर्जित होती तब तक नींद चैन को त्याग दो। ये सोचो ही मत कि तुम्हारे लिए जीवन में आराम है, जीवन में तुम्हारे लिए आनंद है। उस टारगेट को पूरा करो, उस लक्ष्य को पूरा करो। संघर्ष का मैदान यूँ छोड़ मत भागो तुम। आह, ज़्यादातर लोग तो भाग जाते हैं अपनी परेशानियों से डर के। और क्या कहा गया लास्ट में कि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। ठीक है भाई, जो कोशिश करते रहे उन्हें तो सफलता मिलनी ही है, वो कहाँ जाएंगे। उन्हें तो कोशिश करने का परिणाम एक ना एक दिन मिलना ही मिलना है। एक कहानी मैं आपको सुनाता हूँ, ठीक है। एक कहानी है एक गधे की।
एक बार क्या हुआ, एक गधा तो कहीं जा रहा था और वो गधा गड्ढे में गिर गया। तो जब वो गधा गड्ढे में गिर गया तो लोग उसे उसके सारे मालिक आए, उसके गांव के लोग आए, उसे निकालने की कोशिश करने लगे। गधा चूँकि बहुत भारी था, उसे पकड़ के लोग खींचने लगे, रस्सी बांध के ऊपर खींचने की कोशिश की, लेकिन सारे लोग फेल हो गए, लोग गधे को ऊपर नहीं खींच पाए। तो फाइनली लोगों ने क्या किया कि आ, मतलब बोला कि ठीक है यार, इस गधे को अब नहीं निकलेगा, चलो इसमें मिट्टी डाल दो, इस गधे को यहीं दफन कर देते हैं। और फाइनली क्या किया, उन्होंने मिट्टी डालना स्टार्ट कर दिया। और जब मिट्टी डालना स्टार्ट कर दिया तो उसका धीरे धीरे ऐसा हुआ कि वो मिट्टी डालते गए और वो गधा उसके ऊपर चढ़कर जो है वो थोड़ी देर में वो बाहर आ गया गधा। तो असल में हमारी लाइफ में भी ऐसा ही होता है, हम भी बुरी तरह से कहीं फंसते हैं, बुरी तरह से कहीं उलझ जाते हैं, ठीक है। और फिर हमें लगता है कि भाई लोग हमें दबा रहे हैं, लोग हमें जो है डिमोटिवेट कर रहे हैं, हमारे लिए परेशानियां खड़ी कर रहे हैं, लेकिन असल में ऐसा नहीं है। ये चैलेंजेस, ये परेशानियां असल में ये हमारे लिए रास्ता बनाती है, ठीक है। ये हमें ऊपर बाहर निकलने का रास्ता दिखाती है। एक्चुअली हमारे लिए सीढ़ियाँ हैं। हमें लगता है कि ये हमारे लिए परेशानियाँ हैं, लेकिन असल में वो हमारे लिए सीढ़ी है। हम जब पढ़ते हैं, हमारे आसपास के लोग हमें ताने मारते हैं कि भाई तुमसे ये नहीं होगा, तुमसे वो नहीं होगा, तुम ये क्या करोगे, तुम वो क्या करोगे। तो असल में हम उन बातों को सुनकर डिमोटिवेट हो जाएं तो फिर तो कोई बात, अगर वो गधा वो मिट्टी पे पैर रखकर वो बाहर नहीं आता तो फिर तो वो दफन हो जाता। लेकिन आप उनको सीढ़ियाँ बनाइए। जब भी ज़िंदगी में आपको ताना सुनने के लिए मिले, जब भी ज़िंदगी में आपको ये लगे कि भाई लोग हमें गालियाँ दे रहे हैं, तो समझो कि ये आपके लिए मोटिवेशनल पॉइंट है, आपको आगे बढ़ने का रास्ता आपको वहाँ से दिख रहा है, ठीक है। एक कहानी मैं आपको और सुनाता हूँ। दो मेढक थे, दोनों गड्ढे में गिर गए एक बार, ठीक है। दोनों मेढक फुदकने लगे बाहर निकलने के लिए। तो बाहर खड़े लोग थे, वो बाहर खड़े उसके मेढक के साथी थे, वो बोले अरे यार मत कूदो, नहीं निकल पाओगे इस गड्ढे से, ठीक है, ये गड्ढा बहुत हाइट का है, इस गड्ढे की हाइट बहुत है, मतलब डेप्थ इस गड्ढे का बहुत ज़्यादा है। तो क्या हुआ कि एक मेढक ने फुदकना छोड़ दिया और वो बेचारा कोने में जाके वहाँ बैठ गया, और दूसरा मेढक फुदकने की कोशिश करता रहा और थोड़ी देर में क्या हुआ, बाहर आ गया। तो बाकी मेढकों ने उससे पूछा कि भाई तुम्हें मतलब हमने इतनी बार कहा कि मत फुदको मत फुदको, बाहर नहीं आ पाओगे, तुमने सुना नहीं? बोलता नहीं मैंने नहीं सुना, मैं तो बहरा हूँ, तुम्हारी बात ही नहीं सुनाई दी मुझे। तो डियर स्टूडेंट्स एंड फ्रेंड्स, असल में हमें बहरा बनना पड़ता है अपनी सोसाइटी को लेके, अपने इनफैक्ट कभी कभी माँ बाप को भी लेके।
ठीक है, अपने दोस्तों को लेके, अपने जो भी हमारे रिलेटिव्स हैं वो क्या बोलते हैं, उनकी बातों पे कभी फ़र्क, उन बातों पे कभी ध्यान मत दो आप। उनका क्या कहना है, वो क्या कहते हैं, वो क्या नहीं कह रहे, उनकी बात पे ध्यान मत दो। बस अपने टारगेट पे लगे रहो, अपने टारगेट पे फोकस करो। एक समय आएगा जब आप टारगेट को अचीव करोगे और उस समय सबकी बातें जो होगी ना वो झूठी हो जाएगी और आप सच्चे हो जाओगे। पता है मेरी लाइफ में सबसे बड़ा मोटिवेशनल पॉइंट क्या था? आ, मेरे माँ बाप। ठीक है, जब भी मैं लाइफ में कभी हार मानता था ना, जब भी लाइफ में मुझे लगता था कि अब मैं हार जाऊंगा, तो मुझे अपनी माँ का चेहरा याद आता था। मुझे लगता था कि मेरी माँ जो है वो मेरे लिए वेट कर रही है, मेरे success का वेट कर रही है, मेरे जीवन में आगे बढ़ने का वेट कर रही है। तो जब मैं हार मानता था तो मुझे अपनी मम्मी की याद आती थी और मैं और दुगनी तरीके से और दुगने स्पीड से मैं लग जाता था। और मुझे आज भी याद है वो मोमेंट जब मैंने अपनी मम्मी को, जब मैं मैंने कार ख़रीदी थी फर्स्ट टाइम, फोर व्हीलर ख़रीदा जब मैंने, तो जब मैं घर आया तो आ, मेरी मम्मी कुछ काम कर रही थी। एक्चुअली मेरा घर बन रहा था, उसमें पानी दे रही थी मम्मी पाइप से। तो जब मैं आया तो मम्मी ने बोला, अरे कौन आ गया गाड़ी से हमारे दरवाजे पे? तो मैं निकला और मैंने मम्मी को पैर छू के बोला कि मम्मी देखो ये गाड़ी मैंने तुम्हारे लिए ख़रीदी है, तुम पैदल चलती थी ना तो तुम्हारे लिए गाड़ी ख़रीद ली मैंने। और शायद वो मोमेंट, उस मोमेंट पे जो मेरी माँ के आंखों में जो चमक थी, ना तो मैं आज तक उस चमक को भूल पाया हूँ और ना तो उस खुशी को मैं कभी भूल पाया। अब ये पॉसिबल कैसे हुआ? ये पॉसिबल कैसे हो पाया कि मैंने ऐसा किया इवन की लाइफ में? मुझे लगता है कि जब मैं तेईस चौबीस साल का था तभी शायद मैंने लाइफ के सारे टारगेट पूरे कर लिए थे। जितने टारगेट लोग पूरी लाइफ में पूरे करते हैं वो मैंने तेईस चौबीस साल में ही पूरे कर लिए थे। कैसे किया मैंने? <laughs> ठीक है, मैं कोई एग्जाम्पल नहीं हूँ, मैं मेरे से भी कई लोग आगे हैं जो मेरे से भी कहीं ज़्यादा एग्जाम्पल बन सकते हैं। उसके पीछे रीज़न था मेरा लगन, मेरी मेहनत, और उससे ही बढ़कर ये था कि जब एक इंसान को ये लगे कि आगे खड्डा पीछे खाई, कि जाने के लिए कोई जगह नहीं है, या तो success करो या तो डू और डाई वाली कंडीशन, तो फिर कैसे वो आगे इंसान नहीं बढ़ेगा। आप सब, हम सब के साथ एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, कॉमन प्रॉब्लम है। हम में से ज़्यादातर लोग मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं। मिडिल क्लास फैमिली का मतलब ये हुआ कि हमारे माँ बाप हमारे खर्चे तो उठाते हैं, हमें आगे बढ़ने में हेल्प करते हैं, लेकिन हमारा फ्यूचर सिक्योर नहीं कर सकते हमारे माँ बाप। ठीक है, हम जैसे आप जैसे लोग, ज़्यादातर लोगों की समस्या यही होती है कि हमारे माँ बाप हमारा फ्यूचर सिक्योर नहीं कर सकते, तो वो हमें करना होगा। ठीक है, ये जो फ्यूचर वो सिक्योर नहीं कर सकते, वो हेल्प कर सकते हैं, वो हमें हिंट दे सकते हैं आगे बढ़ने के लिए, लेकिन हमें बना बनाए फ्यूचर वो नहीं दे सकते। तो सबसे पहले अपने माँ बाप की तस्वीर को अपने दिल में उतारिए, जब कभी पढ़ने में मन ना लगे तो एक बार ये सोचिए कि आपके मम्मी पापा आपके लिए घर पे मेहनत कर रहे होंगे, ठीक है, वो आपकी मम्मी आपके लिए मेहनत कर रही होगी, आपके पापा आपके लिए हार्ड वर्क कर रहे होंगे, पसीना बहा रहे होंगे। जब ये सोचोगे ना तो एक एनर्जी मिलेगी अंदर से काम करने की, मेहनत करने की, पढ़ने की, और यही एनर्जी आपको मोटिवेट करती जाएगी आपको आने वाले success के लिए। मैं आपको एक, एक और कहानी सुनाता हूँ, ठीक है, एक और कहानी मैं आपको सुनाता हूँ। एक बार क्या हुआ कि एक शेर था, शेर के ढेर सारे बच्चे थे। एक दिन क्या हुआ, एक शेर का बच्चा जो है ना वो फिसल कर गिर गया और वो जाके सियार के बच्चों में जाके मिल गया। क्योंकि बच्चा तो बच्चा था और चूँकि माँ तो माँ होती है, चाहे वो शेर हो चाहे शियारिन हो। तो उस शियार ने जो है ना उस बच्चे को पाला, उस सियार ने, और बच्चे को पालने के बाद बच्चा धीरे धीरे बड़ा हुआ। लेकिन चूँकि वो सियार के बच्चों के बीच रहा तो उनको लगा कि भाई हम तो बस, हमें तो बस सियार ही हूँ। तो वो सियार के बच्चों की तरह हुआ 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 करता था। उसे एहसास नहीं हुआ कि असल में वो क्या है, ठीक है। और एक दिन क्या हुआ, उसने शेर को आसपास से गुजरते देखा तो शेर ने इसको पहचाना और पहचान के उसको पकड़ के बोला, अरे तुम तो शेर के बच्चे हो, यहाँ क्या कर रहे हो? तो उसने बोला रोर, दहाड़ो। उसने म्याऊं म्याऊं करना, हुआ हुआ करना शुरू किया। उसने बोला नहीं दहाड़ो, और उस बच्चे ने दहाड़ा और उसको पता चला कि मैं असल में कौन हूँ। तो हम सबके साथ तो यही होता है, हम सब बहुत स्पेशल हैं। हर एक पर्सन जो यहाँ तक पहुँचा है, हर एक पर्सन जो मेहनत कर रहा है, वो बहुत स्पेशल है। आप पहचानने की देर है खुद को। कोई ऐसा शख्स मिले जो आपको बताए, आपको एहसास कराए कि आप कौन हो, और वो शख्स कौन है? वो शख्स खुद आप हो। आप बताओगे खुद को कि आप कौन हो, आप पहचानते हो खुद को कि आप कौन हो, ठीक है। ये कोई और नहीं बताने जाएगा कि असल में आप कौन हो। ये सारा रास्ता, ये सारी मंजिलें, ये सारे सब कुछ आपको अकेले सफ़र तय करना है, ठीक है। मैंने ज़िंदगी में हर तरह का समय देखा और ये सीखा कि भगवान भी हमें टेस्ट करते रहते हैं, ठीक है। और जीवन में आगे बढ़ना है तो अपने अंदर के घमंड को निकाल कर बाहर फेंको और बस अपने माँ बाप को याद रखो, अपनी आने वाली सफलता को याद रखो। जो सबसे ज़रूरी चीज़ है पता है वो क्या है? वो है सेल्फ गोल सेटल, कि आपने अपने लिए क्या गोल सेट किया है, ठीक है। इसको हो सकता है किसी और बेटर तरीके से बोला जा सकता है, मैंने नहीं बोला, लेकिन एक बहुत ज़रूरी बात होती है कि आपने खुद के लिए क्या गोल सेट किया है, आपने आने वाले टाइम में क्या गोल सेट किया है खुद के लिए, वो बहुत ज़रूरी है।
मुझे लगता है कि मेरे चार पाँच साल बाद की प्लानिंग आज की ही होती है। मैं चार पाँच साल बाद क्या करने वाला हूँ उसकी प्लानिंग मैंने आज कर रखी है। मैं आपको छोटी सी बात बताता हूँ, आप हंसना मत, शायद मैंने आपको पहले भी बताई है। चूँकि मैं बिहार से हूँ तो जो एम एस धोनी जी हैं वो <laughs> झारखंड से हैं, तो मैंने शायद बताई थी, वह दोबारा मैं आपको बताता हूँ। तो क्या हुआ ना कि जो एम एस धोनी ना, मुझे एम एस धोनी से बहुत जलन होती थी। अब आप सोचना कि सर आपकी औकात नहीं है जलन करने की, लेकिन ठीक है आप कुछ भी सोचो, लेकिन मुझे ना एम एस धोनी के लक से बहुत प्रॉब्लम थी। मुझे लगता है यार मैं भी इतनी मेहनत करता हूँ, ठीक है मैं भी लाइफ में बहुत success हूँ, और ये धोनी भाई तो यार कमाल का लकी आदमी है, जो भी करता है सक्सेसफुल हो जाता है। जिस बॉलर को बॉल थमा दे वो विकेट ले लेता है, जिस बैट्समैन को बैट थमा दे वो सेंचुरी या अच्छे खासे रन मार के आ जाता है। आखिर फंडा क्या है इसका? हुँ? बहुत प्रॉब्लम थी। फिर ऑल ऑफ सडन एक दिन मैंने क्या हुआ उसका, मैंने एक, एक ये सुना, एक कॉन्फ्रेंस सुना मैंने, एक ऑस्ट्रेलिया में जब गया था, एक बहुत अच्छा मैच उसने विन किया, तो वहाँ पर उसका इंटरव्यू हुआ, तो उसने एक बहुत छोटी सी लाइन बोली। उसने बोला कि first I plan then I then I work on that plan. एक छोटी सी बात उसने बोली कि first I plan and then work on that plan, कि पहले मैं प्लान बनाता हूँ फिर उस प्लान पे काम करता हूँ। शायद इस बात को किसी ने सुना और किसी ने नहीं सुना, लेकिन ये बात मेरे ना दिल में बैठ गई कि यार क्या बात बोली इसने कि पहले प्लान बनाता हूँ फिर प्लान पे वर्क करता हूँ। कितनी खतरनाक बात इसने बोली। और सच्चाई तो यही है कि किसी भी पर्सन के success का यही एक रास्ता है कि आप प्लान कीजिए, चाहे आप किसी भी क्लास में हो, nine, tenth, eleven, twelfth, M S C, B S C, जिस भी क्ला, क्लास में हो आप, फ़र्क नहीं पड़ता। आप प्लान कीजिए कि आज से चार साल पाँच साल के बाद आपको करना क्या है। उस प्लान के अकॉर्डिंग अभी से काम करना स्टार्ट किया। उस प्लान के जो आपने एग्जाम सेट किया अपने लिए, जो आपने पेपर सोच रखा है कि ये वाला पेपर मुझे क्रैक करना, उसके लिए अभी से आप वीडियोस देखो, अभी से आप उनके जो मोटिवेशनल लेक्चर्स देखो, अभी से आप उनके मतलब देखो वीडियोज़ कि भाई कौन उस फील्ड में सक्सेसफुल है, कौन कहाँ है, वो आप अभी से देखना शुरू करो। तो डैम श्योर कि आने वाले टाइम में जो होगा आप बिल्कुल सक्सेसफुल होंगे। एक, एक और कहानी मैं आपको सुनाता हूँ, ठीक है। एक, एक एक धोबी था, ठीक है, उसे कहीं हीरा मिला, तो वो हीरा को क्या किया उसने, उसने अपने गधे के गले में बांध दिया। जब उसने गधे के गले में बांध दिया तो फिर वो लेके घूम रहा था। तो क्या हुआ कि उसने सोचा कि एक दिन मैं बेच देता हूँ इस हीरे को, ठीक है, मतलब उसने उसे पता था ये पत्थर है, मैं बेच देता हूँ, कुछ पैसे मिल जाएंगे, गधे के लिए खाने पीने का सामान ले लूँगा। तो वो पहले लेके एक दुकानदार के पास गया, किराना तो परचून की दुकान के पास गया। तो वहाँ गया तो उसको बताया कि ठीक है ये अच्छा है, पत्थर चमक रहा है, तो इसकी कीमत मैं आपको दस रुपये दे देता हूँ। बोला ठीक है यार। उसके बाद वो चला गया वहाँ से सुनार के पास। सुनार ने बोला यार तो बहुत चमक रहा है, बहुत अच्छा पत्थर है। उसने बोला ठीक है मैं हज़ार रुपये इसके दूंगा, ठीक है। और फिर वही जब वो जौहरी के पास गया तो बोला अरे यार ये तो एक करोड़ का हीरा है, मैं एक करोड़ उसके दूंगा।
तो उस हीरे की कीमत ना तो हीरे ने खुद बताई, ना वो हीरा जिसके पास था उसे पता था। उसे पहचानने वाले जौहरी को पता था कि उस हीरे की कीमत क्या है। तो आपको पहचानने वाला कौन है? सीधे ऊपर वाला। वो पहचानता है कि आप कौन हो, और उस पहचान को साबित करने के लिए कि आप हीरे हो, आपको दिन रात मेहनत करनी होगी, आपको अपने आप को हीरा साबित करना होगा खुद को। ठीक है, दुनिया में कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है। कैसे पढ़ें, मैंने हमेशा बोला कैसे पढ़ें ये कोई सवाल ही नहीं है, क्योंकि जब आपके अंतर्मन से आवाज़ आएगी ना, जब आपको लगेगा कि नहीं मुझे पढ़ना है, मुझे कुछ करना है, तो दस रास्ते खुल जाएंगे यार, दुनिया भर के रास्ते पड़े हुए हैं कि कैसे पढ़ना है। असल बात यहाँ होती नहीं है, असल बात तो ये होती है कि हम क्यों पढ़ें, हम कैसे मेहनत करें, ठीक है, कैसे उस रास्ते पे चलें। ठीक है, तो आप भगवान को याद कीजिए, उनको बोलिए कि भगवान हमें सद्बुद्धि दो, हमें सही रास्ते पे ले चलो। और जब आप सही रास्ते भगवान आपको ले जाएंगे तो आपको अपना, अपनी मंजिलें दिखेंगी, आपको अपने माँ बाप की आंखों में उनके पूरे होते हुए सपने दिखेंगे, आपको अपने छोटे भाई छोटी बहन के आंखों में वो सपनों <laughs> सपनों की बारिशें दिखेंगी, दिखेगा कि लोग आपको कितना पसंद करने लगे। ठीक है, और ये सब कैसे आएगा? आने वाला समय आप जब सक्सेसफुल होगे तो आपके पास सब कुछ होगा, दुनिया की सारी चीज़ें होंगी, घर, गाड़ी, पैसे, ज़मीन जायदाद, अच्छा लाइफ पार्टनर, सब कुछ होगा। और अगर इस, इस सारे प्रोसेस में से सिर्फ पढ़ाई को निकाल दो, अपनी मेहनत को निकाल दो, तो आपके पास क्या बचेगा? मुझे लगता है कुछ नहीं बचेगा। ठीक है, मैंने जीरो से यहाँ तक का सफ़र किया है। शायद इसके पीछे एक ही रीज़न था कि मैंने बस क्या करना है, ये जुनून मेरी आंखों में था। जब मैं टेंथ में था तब भी, जब मैं ट्वेल्थ में था तब भी, जब मैं मास्टर्स में, बैचलर्स में था तब भी मेरे सपने मेरी आंखों में थे। आपको आज भी दिख जाएंगे, गौर से देखिए ना, आपको मेरी आंखों में आज भी सपने दिखेंगे। और ये सपने ही हैं जो मुझे सोने नहीं देते, ये सपने ही हैं जो मुझे बेचैन करके रखते हैं। ठीक है, कहने के लिए बहुत सारी बातें हैं, मैं आपको क्या समझाऊं, क्या बताऊं, आप खुद भी छोटे बच्चे नहीं हो, लेकिन कोई मोटिवेट नहीं करेगा आपको। चाहे आप संदीप माहेश्वरी जी के लेक्चर देखिए या आप, अ, उज्ज्वल पाटनी हैं, शायद उनके किसी के भी आप मोटिवेशनल लेक्चर्स देखिए, आपको ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा। ठीक है, क्योंकि आप डिमोटिवेट नहीं हुए हैं अभी, और ना आपको खुद को होने देना है। ठीक है, देखिए रियलिटीज़ जोड़िए खुद को। जो रियलिटी है वो ये है कि आप, हम, हम जैसे सभी लोग, हम लोग बहुत नॉर्मल बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं।
हमारे पास खोने के लिए बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है, जो है वो सिर्फ पाने के लिए है, ठीक है। और पाने का रास्ता कहाँ से होके जाता है? तो बस मेहनत से होके जाता है। आपको लगता होगा कि भाई जो है सफल होने के लिए हमें हमारे माँ बाप, मतलब ब्लेम करना तो छोड़ ही दो कि मेरे माँ बाप ने ये नहीं किया, मेरे माँ बाप ने वो नहीं किया। ज़्यादातर बच्चों की प्रॉब्लम होती है, वो अपने माँ बाप को ब्लेम करते हैं। मैं भी करता था, लेकिन मुझे लगता है ना कि शायद वो जो पॉवर्टी होती है, जो प्रॉब्लम्स होती है लाइफ की, असल टीचर हमारे यही होते हैं जो हमें उंगली पकड़ के सिखाते हैं कि बेटा ऐसे चलो, ऐसे चलो, ऐसे चलो। और एक बात मैं आपको बताता हूँ कि लाइफ में जब इंसान सक्सेसफुल होता है ना, तो उसको पता चलता है कि नहीं, दुनिया में भगवान होते हैं। अगर आप नास्तिक हो, अगर आपने भगवान को नहीं देखा, तो आप बस यकीन करके मेहनत करना शुरू कर दो, आपको बहुत सारे भगवान दिखेंगे। आपको पता है, मैंने बहुत सारे भगवान देखे हैं, मेरी लाइफ में बहुत सारे भगवान आए हैं। अब आप पूछोगे सर क्या मंदिर में आपने भगवान देखा? मैंने नहीं, मंदिर में भगवान नहीं देखा। जब मैं किसी प्रॉब्लम में फंस जाता हूँ तो मैं मन से याद करता हूँ, भगवान प्लीज़ हेल्प करो। और भगवान किसी न किसी पर्सन को भेज देता है मेरी हेल्प करने के लिए। ड्यूरिंग स्टडी मेरी लाइफ में बहुत प्रॉब्लम आई, लेकिन कुछ न कुछ ऐसे मोमेंट आते गए कि उन प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन होता गया। मुझे जिस चीज़ की नीड थी वो चीज़ कहीं ना कहीं से मिलती गई और मेरी पढ़ाई नहीं रुकी, मेरी स्टडी नहीं रुकी। और that's why कि मैं यहाँ हूँ कि आज मैं बता सकता हूँ कि भाई मैंने लाइफ में जो किया है वो <laughs> शायद सब लोग ना कर सकें। जो लोग पूरी लाइफ में करते हैं वो मैंने बहुत ही कम एज में कर लिया। शायद मैं बताने नहीं जाऊँगा कि मैंने क्या किया, लेकिन बात यहाँ नहीं है, घूम फिर कर बात यहीं आती है, ठीक है, कि इन सब का सॉल्यूशन self study है। खूब पढ़िए, खूब मन लगा के पढ़िए, नो अदर ऑप्शंस। आपको लगता होगा कि सर ऐसे चार्ट बना के वैसे चार्ट बना के, मत पूछो यार, खुद से पूछो कि कैसे पढ़ना है। कोई सॉल्यूशन नहीं बता सकता आपको, खुद से पूछो क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, कब पढ़ना है। इन सब का सॉल्यूशन आपका खुद का दिमाग देगा। आपको पता है हम सबके अंदर ईश्वर निवास करते हैं। ये, ये जो हमारा हृदय है ना, यहाँ ईश्वर निवास करते हैं। जब हम बहुत हार जाते हैं, जब हम टूट जाते हैं, जब हम थक जाते हैं, तो ये ईश्वर उस जगह आके हमारा साथ देते हैं, ठीक है। इसलिए जब भी कुछ करो तो ये सोचो कि भाई अपने आप को साक्षी मानकर भगवान को याद करो कि भाई हम करने जा रहे हैं फलाना काम। रोज़ सुबह उठो, एक बार भगवान को याद करो कि भगवान आज हम फलाना काम करने वाले हैं, आज हम दिन भर पढ़ने वाले हैं, मेरी मदद करना, ठीक है। और उस यकीन के साथ, ऊपर वाले पे यकीन, अपने माँ बाप के सपनों पे यकीन, इन सबको जब सोच के आप मेहनत करोगे ना, तो जीवन में असफलता जैसी कोई चीज़ आपके सामने नहीं आएगी। मुझे तो पता ही नहीं चलता कि लोग अनसक्सेस कैसे हो जाते हैं।
जहाँ जुनून है, जहाँ नॉलेज है, जहाँ बड़ों का आशीर्वाद है, वहाँ असफलता जैसी चीज़ आ कैसे सकती है भाई? मुझे तो नहीं लगता कि असफलता जैसी कोई चीज़ आ भी सकती है। इसलिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है अपने अंतर्मन से पूछो, अपने अंतर्मन से पूछो कि भाई क्या करना है, कैसे करना है। कोई नहीं जवाब देगा, मैं नहीं बताऊंगा आपको कैसे पढ़ना है। बस अपनी माँ बाप को देखो, अपनी माँ माँ को देखो तो आपको पता चलेगा कि भाई ये मेरी भगवान है। पापा को देखो तो आपको लगेगा ये मेरे भगवान है। जब छोटे भाई बहनों को देखो तो उसमें दिखे आपको अपनी जिम्मेदारी दिखे। अपने समाज के गरीब बच्चों को देखो, अपने समाज में ऐसे बच्चों को देखो जो लोग भटक गए, उनको देख के आपको लगेगा कि मैं इसके लिए ज़िम्मेदार हूँ कि इन, इनके लिए कुछ कुछ मुझे करना है। तो खुद ब खुद रास्ते खुलते चले जाएंगे। मैसेंजर ऑफ गॉड बनो, भगवान का एक जरिया बनो, तो निश्चित रूप से आपको सफलता ज़रूर हाथ लगेगी। और फिर वो जो सफलता मिलेगी उस सफलता का स्वाद आप खुद भी चखेंगे और पूरा समाज, आपके माँ बाप, आपके भाई बहन सब मिलकर उस सफलता का जश्न मनाएंगे। ठीक है, तो प्यारे दोस्तों <laughs> हाँ, मैं पी के सिद्धांत, मुझे आज्ञा दीजिए। धन्यवाद।